हलो दोस्तों मैं हूँ गोरा हूँ और इस वीडियो में आपन देखने वाले हैं कि आपन वर्चुल बॉक्स में थ्री नोड क्यूबरनेटिक्स क्लस्टर के ऐसे सेट अप कर सकते हैं तो यह वर्चुल बॉक्स है और यहां पर मैंने यह तीन वीम चला रखी है क्यूबरनेट जो सिस्टम है उसको प्रोसेसर जो है वो टू प्रोसेसर मिनिमम होने चाहिए और दोस्तों दूसरी चीज क्या होनी चाहिए जो तीनों वर्चुल मसीन है ना इस सेम नेटवर्क में होनी चाहिए एक दूसरे को पिंग कर सके तो उस चीज को करने के लिए मैंने यहां पर कै सब्क्राइब अब कर रख आपको वह वह ढ़्युक्त जरूरिस बैस क widget कर रख कर जो मैंने कैसा कर रख आपको ऑपको बता देता हूं है तो मैने यहां पर देख sums यहां पर एक नाटवर्क कि तीनल को सेन्स नेट नेटवर्क как है ठीक है यह master का configuration है अभी मैं आपको worker1 का बताता हूं कि सी राइट तीनों के तीनों मसीन सेम नेटवर्क में तो एक दूसरे को पिंग करेगी चलो अभी आप हो सकता है कई वंदा में कोई वंदा मेरे को बढ़ ले कि यार मेरे तो यह है है यह यह ऐसे दीखी नहीं रहे है तो दोस्तों यह manually create करने पड़ते हैं तो कैसे करते हैं वह भी मैं आपको बता देता हूं कि अन्नेटवर्क में जाके सपोज आपको एक न्यू नेटवर्क क्रेट करना है और नेटवर्क का नेम दे देते हैं आपन एक्स आई जेड नेटवर्क राइट ओके और अभी आप देखोगे नेटवर्क में आके तो आपको वह एक्स आई जेड नेटवर्क भी दिख गया राइट तो ऐसे आप कर सकते हैं चलो अभी मैं इन तीनों मसीन के आईपी देख लेता हूं कित्ते कितने हैं सो जो मेरा मास्टर है उसका है 42 आई मिन 192.168.25.42 राइट एंड वर्कर वन वर्कर वन का आईपी है 43 एंड वर्कर टू का जो आईपी है वो है आए प्वोर्टीफोर राइट 42 443 एंड 44 चलो अभी आई मिन देख यू आई अच्छा लगे तो इसलिए मैं इन तीनों के तीनों वीम को ऐसा सेच कर रहा हूं मेरे काली लीनक्स के अंदर चलो यह भी उस नेटर्क में आ गया है 192.168.25.73 तो अभी जो काली लीनक्स है वो भी मेरे उन तीनों वीम को पिंग कर पाएगा राइट चलो अभी सबसे पहले मास्टर जो है मैं उसको SSH ले लेता हूं SSH username and IP चलो अभी मैं वर्कर वन को भी लेता हूं तो मैं न्यू टैब उपन कर रहा हूं आप न्यू टैब नीचे देख सकते हो राइट यह टैब वान एंड टैब टू तो अभी आप नीचे देख सकते हो यह जो है यह है टैब वन या फिर आप यहां से भी देख सकते हो यह मास्टर नोड है ठीक है यह जो है यह है वर्कर वन और यह है वर्कर टू तो दोस्तों पहली requirement क्या है सबसे पहले आपको ना आपके kubernetes क्लस्टर के अंदर जितने भी नोड होंगे उनके अंदर swap जो है वो ओफ होना चाहिए राइट तो पहले हम आपको दिखा देता हूं कि पता कैसे करोगी कि है भी इनेबल या नहीं है राइट आपको free-h command चलान free-h यहां पर भी है चलो यह तो है ओके अभी जो है इसको disable कैसे करना है इसको off कैसे करना है तो उसकी command है swap off-a ओके तो as a root user करने का है तो या तो आप root user बन सकते हैं या आप sudo command use कर सकते हैं तो मैं as a root user login हो रहा हूं तीनों के तीनों nodes में चलो अभी मैं वापस वह command चलाता हूँ swap off-a अभी देखो free-h बंद राइट जीरो बाइट चलो अभी मैं worker1 में चलाता हूँ same command अभी मैं चलाता हूँ worker2 में swap off-a free-h and either भी चलाके देख लेते हैं free-h चलो दोस्तों यह तो first time कर दिया अभी क्या होता है जब भी machine restart होईगी तो यह वापस enable हो जाएगा तो अपने को क्या करना होगा fs tab में जाके यह entry disable करनी होगी चलो लाइस एटी सी स्लैस fs tab यहां पर यह जो लाइन है जित्ते भी लाइन जो swap से start हो रही है उनको सब को comment करने का है उसके बाद अपने को क्या करना होगा अपने को तीनो के तीनो notes के अंदर docker install करना पड़ेगा ठीक है तो चलो docker के documentation पर जाते हैं and docker install करने का try करते हैं चलो अभी docker install करने से फैले भी एक चीज़ देखो docker पर ही करेंगे क्यूबर्नेटिक्स जो है वह कोई भी container रन करना चाहेगा तो docker पर रन करेगा तो उसको docker तो चाहिए लेट्टेस्ट वर्जन को support करेगा तो अपन क्या करेंगे सबसे पहले क्यूबर्नेटिक्स के documentation पर जाएंगे वहां पर देखेंगे क्यूबर्नेटिक्स docker के कौन से version को support करता है और वह वाला version अपन यहां download करेंगे ओके चलो क्यूबर्नेटिक्स के release notes पर जाते हैं कि जो docker है वह कौन से version को support करता है यहां पर मैं कर रहा हूं control F and directly search कर रहा हूं docker राइट चलो नीचे चलते हैं राइट यह रहा अपडेट टू लेटेस्ट वेलिडेट वेलिडेट वर्जन आफ डोकर 19.3 राइट चलो तो अपने को अभी हो सकता है अपन डोकर की साइट पर जाये तो वहां पर 20.3 दिख जाये राइट पर आपको जो इंस्टोल करना है 19.3 या उससे पहले के वर्जन ही करना है ठीक है पहले ही एक चीज और मैं आपको बता देता हूं कि मेरे पास कौन सा वर्जन है ठीक है सो cat slash etc slash os.release मेरे पास जो है वो उबन टू है तो अभी उबन टू के अंदर डोकर कैस इंस्टोल करते हैं वो देखते हैं उबन टू एंड आप यहां पर देख सकते हो उपर उपर राइट यह जो करन्ट वर्जन है डोकर का हूँ है 19.3 राइट सो एस वर्जन को kubernetes सपुन शर्राइट और है तो अपन यह आराम से इंस्टोल कर सकते हैं कोई जो IP कर आँए को यह अई है चलो स्टार्ट करते हैं यहींसे यदि आपके मसीन में पहले से कुछ installed है तो उसको uninstall करने के लिए अपनी एक कमांड चलाते हैं राइट तो मेरे सारे के सारे fresh machine है किसी पर भी कुछ भी install नहीं है कि और बैस operating system install करके रखा है मैंने तो चलो पर फिर भी एक बार चला के देख लेते हैं राइट चलो अब उसके बाद में apt-get update कमांड चलाते हैं उसके बाद मैं अपने को यह सारे के सारे packages इंस्टोल करने हैं जो डिपेंडेंसी है docker की चलो सबसे पहले सेम कमांड मारता हूं master पे नाव वरकर 1 पे एंड अभी वरकर 2 पे राइट वाइट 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 और यस चलो यह इंस्टोल हो गया है master पे अभी उसके बाद मैं अपने को यह की एड करनी है कोपी एंड पेस्ट ओके प्लियार पेस्ट ऑके एंड प्लियार अपने को रैपो भी एड करनी है राइट चलो रैपो एड करते हैं तो अपना है जो है amd64 तो अपने को यह कमांड चलानी है कोपी एंटर वर्कर वन पे भी सेम कमांड और वर्कर टू पे भी सेम कमांड और मास्टर पे भी चलो यह हो गया अब उसके बाद में क्या करना है अपने को वापस अपडेट करना है और उसके बाद में अपने को यह कमांड चलानी है राइट तो मैं इस कमांड को कोपी कर लेता हूं अभी चलते हैं इधर और अपडेट राइट चलो अपडेट हो गया अभी मैं ये कमांड चलाता हूँ जो क्या करेगा आपके मसीन के अंदर डॉप कर जो है वो इंस्टॉल कर देगा यास आपको तीनों मसीन पर ये कमांड चलानी है हाइफान चलो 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 यास एंद वर्कर टू पर भी आपको सेम कमांड चलानी है राइट चलो दोस्तों मास्टर नोट पर डॉप कर इंस्टॉल हो चुका राइट चलो देख लेते हैं डॉप कर वर्जिन राइट तो आप देख सकते हो 9.3.5 जो हो इंस्टॉल हो चुका है एंड आइमीं क्लाइंट वर्जिन जो हो 9.3.5 है एंड जो इंजन वर्जिन है वह भी 9.3.5 है वर्कर वन पर भी देख लेते हैं डॉप कर वर्जिन कमाड राइट बढ़िया कोई टेंचन नहीं चल रहा है सब कुछ अब इधर भी देख लेते हैं डॉप कर वर्जिन चलो क्यूबरनेटिक्स क्लस्टर जब अपन सेटप करते हैं तो उसके लिए टूल्स जो है बहुत सा अलग अलग टूल्स हैं के दानेवी qubeadmin के थ value install करना यह तो वह भी तो अपने मजीन में install होना चाहिए रई तो सबसे पहले happen Christine we rdm अपने मजीन में install करते हैं कि ते कर है कि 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 तो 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 सबसे पहले आप यह चीज verify कर लेना कि इसका जो output आएगा वो आपका हर एक node में अलग अलग output होना चाहिए राइट वैसे यह अलग अलगी होता है बट कई केस में यह आप वीम का snapshot लेते हैं या फिर नो hard clone करके वीम बनाते हैं तो उस case में यह same आ जाता है चलो देख लेते हैं राइट अलग अलग है राइट एंड मास्टर पर भी देख लेते हैं बढ़िया अलग अलग है तीनों में यह हो गया उसके बाद में यह जो है इसमें क्या बता रखा है कि IP टेबर जब वो यूज होनी चाहिए यह है उबन्टू 1904 और उसके बाद के लिए और अपने पास कौन सा वर्जन है वह देखते हैं कैट अपने पास जो है वह 1804 है लॉंग टम सपोर्ट राइट ल्टीएश बोले तो और एपीटी गेट अपडेट रहा है सेम कमांड्स मैं वर्कर वन और वर्कर टू में चला रहा हूँ बता था हूँ मैं यह कमांड्स क्या करती है डोंट वरी तो दोस्तों पहले तो कमांड्स क्या क्या है राइट तो पहले तो एपीटी गेट अपडेट उसके बाद में sudo apt-get install apt-transport sttp और curl तो यह apt-transport sttp ts एक package है वो install करेगी और curl package है वो install करेगी राइट उसके बाद में यह जो entry है आई मिन यह जो कमांड्स है यह कमांड्स क्या करेगी की add करेगी आपके machine के अंदर उसके बाद में यह वाली जो command cat eof end of file राइट यह क्या करेगा simply आप यदि इस file के अंदर गए ठीक है यह file आपके machine में बन जाएगी तो उसके अंदर आपको यह entry मिलेगी राइट तो यह काम जो है वो यह तीन line करती है उसके बाद में आपने repo add कर दिया है तो आपको आपकी repo update करनी है और आप उसके अंदर cube admin जो आपका cluster setup करने में help करेगा क्यूब CTL इसके बारे में अपने mini cube installation के टाइम पर बात की थी पर मैं आपको वापस बता देता हूं cube CTL command आपके cluster से बात करेगी राइट I mean आपको cluster पर pod create करना है या फिर कोई भी resource create करना है तो वो जो काम है resource create करने का या pod create करने का अभी pod क्या होता है या अपन अगले वीडियो में देखने वाले है don't worry या in simple word ऐसे मान लीजिए कि आपको kubernetes cluster पर कुछ भी operation करना है न तो आपका client होता है आपके kubernetes cluster के लिए क्यूब CTL को कई लोग क्यूब CTL को कई लोग क्यूब CTL बोलते हैं कई लोग क्यूब CTL बोलते हैं और कई लोग उसको क्यूब कटल बोलते हैं क्यूब admin cluster setup करेगा and kubelet क्या है इसके बारे में जब अपन architecture देखेंगे पूरे के पूरे क का क्यूबर नेटिक्स का तब अपन इसके बारे में डिटेल्स में बात करने वाले हैं ठीक है अभी के केस में ऐसा मान लीजे कि आपको यह पैकेज इंस्टॉल करना है आपके तीनों मसीन पर चलो तो अपडेट होगा है राइट अभी यह तीनों के तीनों पैकेज इंस्टॉल करते हैं कोपी पेस्ट पेस्ट एंड वर्कर टू पे चलो दोस्तों अभी क्या हुआ क्यूब कटल क्यूब एड्मिन और क्यूब लेट जो है वह आपके मसीन में इस्टॉल हो गया आप अपन क्या करते हैं अब यह तो हो गया अभी अपने को बताना भी तो पड़ेगा न कि मैं इस नोड को मास्टर बनाने का है बाकी के इन दोनों नोड को वर्कर बताने का रहे तो क्यूब एड्मिन के त्रू अपन अभी यह सारा ऑपरेशन करने वाले तो चलो मैं डोक्युमेंटेशन पे लेक क्लस्टर अप Piend रन छुका है ऐड् arranged यह उसमें एक अफ्लिकैसां डिप्लोई किया उसमें एक का अप्लिकैसन सर्वर एंड प्लिकैसा में दूसरा हो एड़ेटाबेस अभी फूआ क्लस्टर में जब आपने अप्लिकैसाँ डिप्लोई किया तो आपका जो वेब कंटेश है वो एक अलग नोड पे आ गया एंड जो डीवी कंटेनर है वो अलग नोड पे आ गया राइट तो उन दोनों कंटेनर के बीज में कनेक्टिविटी कैसे होईगी तो उसके लिए networking solutions बहुत सारे available हैं Kubernetes के case में ठीक है चलो अभी मैं आपको बताता हूं यह देखओ यह सारे के सारे इनमें से आप कोई सावी यूज़ कर सकते हैं अब ही ना भी ना बात ही आती है कि इन सब में से यूज़ कोन सा करना है तो दोस्तों क्या किया मैंने सब से पहले यह triple को करने का सोचा पर हुआ क्या मैंने यहां पर देखा कि यह जो सपोर्ट करता है न वो इस CIDR को सपोर्ट कर रहा है बाई डिफोल्ट राइट और इस सेम सी आइडियार मेरा नेट्वर्क है राइट 192.168.0.0.16 मतलब यह आई-पी अड्रेस यहां से लेके 192.168.255.255.16 तक जा सकता है राइट और इस रेंज के अंदर मेरे खुद के जो नोड है राइट वर्कर एंड मास्टर एंड वर्कर राइट देखो यहां पर राइट यह आई-पी अड्रेस उसी रेंज का है तो मेरे पोड का जो आई-पी यह वो इस रेंज के अंदर तो हाओ दिख कि हम हर किसी में यहां पर भी आप देखों कर आप हाँ अलिग को अलिए तो अपर होगा नहीं कि तो में तो नौट कर चल ऽुआ मैं बात में वाट एडिट कर देख सकते हैं बट फिर जब मैं फैनल पर घए आ तो मैंने देखा कि इसमें जो पोड का सी आई डी वो यह राइट तो मतलब यह अपन यूज कर सकते हैं चलो तो अभी मैं क्या करूँगा जब भी मैं अभी यह इनिशलाइज करूँगा डोकर स्वार्म तो उस ताइम पे मैं यह पैरामेटर पास कराऊंगा तो वह कैसे करेंगे देखते हैं मैंने आपको बताय था कि यहां पर अपन क्यूब एड्मिन कमांड के थूख क्लस्टर सेट अप करेंगे तो पहली प्रोसेस क्या होती है आपको बताना होता है कि मैं मास्टर हूँ खुद गई और बाद में फिर क्या होता है एक नोड आएगा उसको बताएंगे वह तेरा मास यह तो फिर अभी वो क्या है एक बंदा मास्टर बन गया सारे के सारे उसके वर्कर बन गए और प्लस्टर सैट अप हो गया है बस सिम्पल प्रोसेस पर सब से पहले मास्टर आना चाहिए तो अपन मास्टर को इनिशलाईज करेंगे तो यहां पर अंपन जो क्यूब एड्म 10.244.0.0.16 तो अभी होगा क्या जो भी अपने को पोड़ आएंगे ना वो इस रेंज के आएंगे और मैंने ये नैट्रोक अड्रेस में यहां दे दिया सिम्पल एकदम कुछ भी नहीं है I don't think so कि अभी तक कुछ समझ में नाया हो and मैंने enter मार दिया कि चलो दोस्तों तो अपना मास्टर जो है वह अप आ गया है रैट अब मैं कैसे मानू आप आगया तो kubectl get nodes command है right ओके तो यह command तब तक अभी kubectl get nodes right मैंने यह command चलाई तो मैंने मेरे client को बोला कि मेरे cluster के अंदर कितने node है मुझे बता पर हुआ क्या client जो है ना उसको अपने यह नहीं बताया कि भाई तरह cluster कौन सा है दुनिया में हजारो cluster है मुझे कौन से cluster का बताना है कि किस में कितने node है तो वो configuration अपने को setup करना रहेगा तो वो setup configuration करने के लिए उपर देखो तीन कमांड रखी हुई है यह तीनो कमांड राइट कुछ नहीं करना इन तीनो कमांड को कोपी करो यहां से and just paste it खतम खेल खतम अभी चलाओ cube ctl get nodes कमांड राइट आ गया चलो एक नोड आ गया अभी मैं यह कोपी करता हूं किदर गया एक कमांड यह था राइट qadm join यह क्या है यह मेरे master ने बोला है कि यदि कोई भी worker मेरे पास आएगा ना तो वो इस token के साथ मेरे पास आना चाहिए ठीक है मतलब अभी मैं worker को जाके बोलूँगा कि भाई जा और master पर एड़ो ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि कोई भी एक master बन गया और दुनिया में कोई भी बंदा बोलेगा भाई मैं तेरा worker हूं मुझे तरे cluster में join कर राइट नहीं प्रोसेस क्या होईगी authentication token या फिर discovery token जो है राइट इसके साथ उसको आना पड़ेगा कि मेरे पास valid token है और मैं एक valid worker हूँ मुझे add कर ले राइट चलो तो अभी मैं करता हूँ इस command को copy और इसको चलाता हूँ मैं दोनों workers में बट उससे पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ राइट मैं अभी के case मैं command को copy कर लेता ह इसका मतलब क्या होता है बाद में बताता हूँ और यदि आपको थोड़ा बहुत Kubernetes साता है तो मैं बता लेता हूँ default name space के अंदर आप एक भी pod नहीं है बट all over the name space जिते भी आपके cluster के अंदर जिते भी name space है उनके अंदर जो pods है वो कितने है पर यदि आपको अभी मैं जो भ running आई नहीं है यार आपका ये code DNS देखो जीरो जीरो राइट तो फिर अब क्या तो अपने याद है फैनल जो अपने क्योवल एक CIDR दिया था उसके नीचे एक चीज जो लिखी हुई थी क्या लिखी हुई थी कि आप ये सारा दो और उसके बाद में आपको ये command भी चलानी है राइट तो आप documentation पर जाके ये चीज फोलो करना क्योंकि मैं आपको देखो यदि straightforward यदि commands बता देता हो सकता है कल कुछ command change हो जाए राइट चलो तो and enter ठीक है अभी क्या होगा फैनल एड हो जाएगा अभी देखो तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो राइट अभी के टाइम पर एक फैनल का जो है ये एक नया आया है राइट और एक ये code dns के जो थे ये अभी running state में आ गया है तो अभी अपनने जो cube admin join command जो अपनने कोपी किया था अभी उसको अपन जाके वर्कर्स पर एड करते हैं ठीक है उससे पहले वापस एक बार cube ctl get nodes command चला के देख लेते हैं अपने पूरे के पूरे cluster के अंदर केवल एक node है ठीक है चलो तो फिर अभी वो command जाके कोपी एंड पेस्ट करते हैं वर्कर वन पर और वर्कर टू पर तो चलो करता हूं उसको मैं कोपी वर्कर वन पर है राइट कंट्रोल शिफ्ट वी एंड एंटर गुट सेम वही टोकन करता हूं वर्कर टू पर एंटर सो एक बार देखते हैं क्यूब सेटी एल गत नौट्स गुट वेटिंग इस नौट है जोएंड प्लस्टर राइट चलो वर्कर टू पर जाके देखते हैं इसको भी होने देते हैं या फिर उदर जाके जब तक देख लेते हैं मास्टर पर गेट नौट्स कमांड आउट पूट राइट दोनों के दोनों आ चुके हैं बट दोनों अभी नौट रेडी स्टेट में हैं सो अपन वेट करते हैं उनका रेडी स्टेट में आने के लिए चला के देखते हैं वाफस qtl get-nodes तो आप देख सकते हो आपका जो क्लस्टर रहे पूरा कमा आइमिन क्लस्टर के तीनों के तीनों वी अभी रेडी स्टेट में आ चुक हैं तो दोस्तों ऐसे आप क्यूबरनेटिक्स क्लस्टर सेट अप कर सकते हैं आपके लोकल एन्वार में तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में बाबाए